हेलो दोस्तों, आज फिर एक मैं न्यू design लेकर आया हूँ। रॉयल बेस कोट है ये हमारा बहत्तर तिरानवे। दोस्तों ये रॉयल बेस कोट है, तो बेस कोट जो दोस्तों हमारा है, इसको रॉयल का बेस कोट यानी इसको ही हम रॉयल को ही, रॉयल लग्जरी इमल्सन को ही हम बेस कोट बोलते हैं। और दोस्तों इसमें हमने पानी कितना मिलाया है, 500 ग्राम पानी एक लीटर में मिलाया और इसमें हमने चार चार कोट लगाए, क्योंकि ये डार्क कलर था इस करके चार कोटों में ये दवा है, तीन कोटों में आया नहीं, नहीं दो कोटों में इसकी कवरिंग आई, तो सीधे चार चार कोट मारने पड़े तभी इसकी कवरिंग आई थी। दोस्तों शुरू में जो हमने क्या करा था, पुट्टी पुट्टी के ऊपर भी प्राइमर लगाया था, फिर चार कोट लगाते। दोस्तों ये हमारी ट्रे है, ये दो रूलर है। रूलर दोस्तों प्लास्टिक के होते हैं ये, ये वाले, ये वो जीरो नंबर के स्पॉन्ज रूलर नहीं है। और एक ये ऊपर से रूलर लगता है दोस्तों, इसमें दो खाने अलग-अलग तरीके से होते हैं। नीचे रूलर का अलग खाना होगा, ऊपर वाले रूलर का अलग खाना होगा। और उसके बाद ये दो पत्तियाँ लगी होती हैं सेट में। तो ये रूलर हमारा है, ये पर अपनी हमारी इंडिया में नहीं है अभी, ये बाहर है। तो अगर होगा भी तो ख़ास मुझे नहीं पता इसका, क्योंकि मैंने ये बाहर से ऑर्डर कराया था अपने देश से बाहर दोस्तों, तो बाहर से ही मेरे को ये रूलर मिले हैं और मैंने वहाँ से ऑर्डर कराया था, मुझे उधर ही से मिला है। तो दोस्तों ये पहले नीचे आपने दो रूलर जो हमारे हैं तो उनको फीड कर लेना है, उसके बाद ये जो आपका design का जो रूलर है ऊपर पत्तियों के साथ फिट कर लेना है। जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही, बकाया आपको उसमें पर्ची मिलती है, उसमें सारा कुछ दिखाया जाता है, तो वहाँ में आप उसमें देख के आप लगा सकते हो इसे। इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं, ज़्यादा ख़ास कोई वो नहीं है। बस रूलर को ज़्यादा टाइट नहीं करना है आपने, उसको टच रखना है, मतलब टाइट तो पूरा ही करना है, कहने का मतलब जो उतना भी टाइट नहीं करना है जो कि उसको पीछे को हटा के, जो कि आपका जो ऊपर का रूलर भी टाइट चले और दीवार पे फिसले। मतलब बहुत हल्की दबाव रखनी है, नॉर्मल दबाव, जिससे कि आपके नीचे के दो रूलर घूमते रहें और आपका माल उठता रहे। ये दोस्तों हमारा रॉयल वाइट है, royal luxury emulsion white paint. इसको हमने सिर्फ पानी में डब्बे में, बाल्टी में लौटा है, उसके बाद इसमें हमने डेढ़ सौ ग्राम करीब पानी डाला है, ज़्यादा नहीं डाला, डेढ़ सौ ग्राम ही डाला था। तो डेढ़ सौ ग्राम आप भी डाल सकते हो। और इसके अंदर ट्रे के अंदर हमने माल कितना डालना है ये भी मैं बता देता हूँ। ट्रे के अंदर जो माल डालना है आपने दोस्तों, वो जो नीचे वाला रूलर है ना, जो दो रूलर है हमारे नीचे, तो उनमें से एक रूलर आपका हल्का सा डूबना, मतलब आधे से थोड़ा ज़्यादा डूबना चाहिए, पूरा भी नहीं डूबे माल में, नहीं तो पूरा अगर डूबोगे तो इस तरह से निकलने लगेगा। देखिए आप, मैंने ज़्यादा डाल दिया था माल, देखो किस तरह से एक साइड में को निकल के आ गया था, अभी आपने देखा। इसलिए तो आधा रूलर माल रहने दें और इस तरह से आप design निकालें। फिर रूलर आपका सीधा चलना चाहिए, ट्रे आपकी सीधी चलनी चाहिए, वरना आपकी ट्रे अगर सीधी नहीं चली, हाथ सीधा नहीं चला, तो क्या होगा दोस्तों कि आपका design सही नहीं निकलेगा और आपका रूलर भी फिसलता जाएगा।
दोस्तों इसमें क्या है कि इन रू, इस रूलर से और इस ट्रे से आपको दिक्कत नहीं पड़ेगी और जोड़ भी आपकी दीवार में नहीं आएंगे। करने का अगर तरीका सही होगा जब। ये देखिए दोस्तों कितना शानदार फूल निकल के आ रहा है। ये देखिए इस तरह से आपने नीचे से ऊपर चलाना है और ऊपर से नीचे चलाओगे आप तो आपके उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी, मतलब फूल साफ नहीं आएंगे, कम बढ़ते फूल आएंगे। दोस्तों कहीं कहीं आपको उन्नीस बीस का फ़र्क दिखाई देता है तो उसको क्या करना है, आपने बाद में रूलर निकाल के और रूलर के साथ टचिंग कर देनी है, ट्रे के साथ नहीं करनी, सिर्फ हाथ से ही टचिंग करनी है और कुछ नहीं करना है इसमें। और दोस्तों इस तरह से आप देख रहे हो ना, इसी तरह से आपने इसको करना है जैसे जैसे मैंने बताया है, और माल भी उसी तरह से डालना है। और रूलर की आप सफाई देखो करने की, और आपका जो फूल जो है उसको देखो आपका कितना साफ आ रहा है। तो इससे दोस्तों क्या है कि आपका काम भी आसान हो जाएगा और काम भी बहुत जल्दी हो जाता है। सौ फीट की दीवार आपकी दस मिनट में पूरी हो जाती है। और आप इस इसे करके एक बार देखना, अगर रूलर आपको चाहिए और ये ट्रे चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूँगा, तो आप मेरे को आप ये ऑर्डर लिखवा देना तो मैं आपको मंगा के दे दूँगा। दोस्तों थोड़ा सा महंगे प्राइस है, वो मैं आपको बता दूंगा फ़ोन पे, अगर आप बात करेंगे तो थोड़ा महंगा है इसका प्राइस, थोड़ा नहीं काफ़ी ज़्यादा महंगा है। तो मैं आपको अपनी तरफ से इधर से भिजवा दूंगा आपके पास ये टूल। और दोस्तों बहुत ही आसान है इसमें। तो क्या है कि आपकी अगर पुरानी दीवार भी है ना, तो बस माल डालो रूलर इसके अंदर और सीधा दीवार पे आप लगा दो, जिससे कि आपका डिज़ाइन अपना आप ही निकलता चला जाएगा। ये देखिए दोस्तों अब ग्रीन पे, ग्रीन पे कितना अच्छा खिल के आ रहा है, ग्रीन के ऊपर भी कॉम्बिनेशन दिया है। और दोस्तों मैंने पर्पल का भी दिया है इसमें, तो पर्पल भी आपको दिखा देता हूँ। पर्पल का भी दोस्तों ये फिनिशिंग आई है पर्पल की, और ग्रीन की भी, ग्रीन पे भी आपको मैंने दिखा दिया। फाइनल टचिंग जो दोस्तों इस तरह की आई है, ये देख सकते हो आप। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, किस तरह की लगी, तो आपको मेरे को कमेंट में बताएं।